मैंनों में रिकूरूटमेंट नह ली, फिर रमजान, इद, गनपती, दसरा, दिवाली, फॉलोड बाइ इलेक्शन्स, तो इस साल का भी रिकूरूटमेंट रह जाएगा. So this is the only time that we can hold the recruitment. क्योंकि पिछले साल ये 5 किलोमीटर रन जो था, मुंबे सिटी में सबेरे 8 मजे से लेके दुपेर को 1 मजे तक और शाम को 4 मजे से लेके रात के 8 मजे तक ये पिछले साल हुआ. पिछले साल अप्रॉक्सिमेटली 68,000 लोग ने 5 किलोमीटर रन में भाग लिया. Fortunately, there was no incident last year. Injury, dehydration, ठकावत ये पिछले साल भी हुए, but fortunately last year there was no loss of life. इस साल भी हमने recruitment अपना जो शुरू किया. अब तक हमने 30,196 candidates में हमने outdoor हमने complete किया. मतलब जो पहले 4 items थे, plus 5 किलोमीटर रन, ऐसे 30,196 लोगों का हमने outdoor complete किया है. Outdoor complete करने के बाद में फिर written test होता है, जो हमने सब ध्यान में रखते हुए, कि इसके बाद में लेडी कॉंस्टिबल्स की recruitment भी चलेगी, 6 तारिक को, 6 जुलाइ को हमारा written exam हमने रखा है. Now we are planning. Now we are planning क्योंकि ये सब, you know, ये जो unfortunate ये जो चार incidents, deaths जो मुंबई के recruitment में हुए है और एक खाने ग्रामिन की recruitment में हुआ है. हमने, जैसे मैंने आपको बता है, हमने 10 तारिक को शुरू किया था, 11 तारिक की सबेरे, 9.30 का जो एक detail थी, 11 o'clock की एक detail थी, और 11.40 की एक detail थी, ये तीन detailों में हमारे लोगों ने देखा कि कुछ लोग, कुछ लोगों की candidates की तब्या ठीक नहीं है. हमने उन्हें हॉस्पिटल में shift किया, डॉक्तर से हम continuously बात्चीत करते रहे, best medical facility हमने आने, उनको देने की कोशिश की, unfortunately we had four deaths, जो जो चौथा death, जो कल रात का है, ये 14 तरीक को सबेरे, साथ चालीस को, यहां से ये डीटेल आपने अभी देखा है, एक डीटेल निकली है, इसी ये साथ चालीस को सबेरे डीटेल निकली, और ये जो हाथसा हुआ, ये आथ पाच को, उसकी तब्याद बिगडी और आथ पाच को हमने उसे हॉस्पिटल में shift किया, अब ये सब जब एक चीज हमने देखी कि ये सिर्फ सबेरे के ट रनिंग में हो रहा है, इस वाद ओंडी हापनिंग इन दी रनिंग इन दे मॉनिंग, तो हमने ये डिसिशन ली कि हम सबेरे का जो रनिंग है, हम नहीं लेंगे, हम सिर्फ शाम के टाइम में पाच बज़े के बाद में जब थोड़ा वेदर ठीक हो जाए, तो हम फाइव किलोमेटर की रन लेंगे, अभी आप पूछेंगे कि ये आपने पहले क्यो नहीं किया, मैंने आपको बताया कि 1,6,825 अप्लिकेशन हमको मिले, इतने लोगों को हम उनको 5 किलोमेटर रन में भगाना है, हमारा एक्स्पीरियंस है कि ये जो कैंडिडेट्स यहां पर आते हैं, ये ये आर कमिंग फॉम वेरी पॉर बैक्ग्राउंड, उनको रहने, इदर रहने का उनको प्रॉबलम है, खाने का प्रॉबलम है, तो हमने ये प्लैन आउट किय जाता है कि जो भी कैंडिडेट आएगा, उसको मैक्समम पहले लॉट में थ्री डेज, फॉर्स डे, वरिफिकेशन अब दॉबलम है, राकेश मारिया, कमिशनर मुंबई पुलिस जानकारी देते हुए, नौजवानों की बहाली के दौरान, जब सिपाहियों की बहाली के पॉक्त को बदलिं.